अब फतेहपुर जनपद के बिंदगी नगर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में एडिशनल सेक्रेटरी ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार आशीष गोयल ने निरीक्षण किया है। उन्होंने इमरजेंसी कक्ष, लेबर रूम के अलावा रजिस्टर देखे और साथ ही साथ कक्षों का भी निरीक्षण किया गया। साथ ही आपको बता दें कि सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के अधीक्षक डॉक्टर धर्मेंद्र को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए और निरीक्षण के बाद बेहतर व्यवस्था के लिए एडिशनल सेक्रेटरी ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के अधीक्षक डॉक्टर धर्मेंद्र सिंह को गुट भी दिया है और व्यवस्था बेहतर बनाने के लिए भी निर्देशित किया गया और बाद में पत्रकारों से भी वो मुखातिब हुए। पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा गया कि सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र डिलीवरी रात दिन हो रही है, ऐसे में सिजेरियन के ऑपरेशन भी हो रहे हैं और ओपीडी और इमरजेंसी की व्यवस्था भी काफी बेहतर है। इस मौके पर मुख्य विकास अधिकारी, एसडीएम अधिकारी भी मौजूद रहे। और खबर सीकर से है, जहाँ सीकर के खाटू श्याम में हुई भगदड़ के मामले में कार्रवाई और जालौर में दलित छात्र की मौत के विरोध में सीकर बंद रखा गया है। विरोध जताने वालों ने सरकार को चेतावनी दी और कहा गया कि अगर हमारी मांगे नहीं सुनी गईं तो आगे बड़ा आंदोलन भी किया जाएगा। बता दें आपको कि दोनों ही घटनाओं से आक्रोशित हुए लोगों ने कहा है कि शिक्षक की पिटाई से दलित छात्र की मौत हो गई और वहीं खाटू श्याम जी में हुई भगदड़ के बाद तीन श्रद्धालुओं की मौत हो गई और इसके बाद प्रशासन ने समाज और जाति विशेष के अधिकारियों को निलंबित कर खानापूर्ति की है। मंदिर कमेटी को बचाने का काम किया गया और इस भगदड़ में तीन श्रद्धालुओं की मौत वास्तव में मंदिर कमेटी की अव्यवस्था का नतीजा है। उन पर कोई भी कार्रवाई नहीं की गई, जिससे लोगों में काफी आक्रोश दिखा है और इसी को लेकर सीकर बंद रखा गया है। बता दें आपको कि आक्रोशित लोगों ने मांग उठाई है कि सरकार खाटू श्याम जी मंदिर कमेटी को भंग करके देवस्थान में शामिल कर दे और इस व्यवस्था को अपने हाथों में ले। और इस बीच उत्तरकाशी से खबर है, जहाँ पर धरासू के पास गंगोत्री और यमुनोत्री नेशनल हाईवे पर बुधवार को करीब साढ़े तीन बजे अचानक से पहाड़ी दरकने की वजह से भूस्खलन हो गया। इसकी वजह से यमुनोत्री हाईवे के साथ नीचे से गुजरने वाले गंगोत्री हाईवे पर भी भारी मलबा और बोल्डर आ गिरा है। बता दें आपको कि शाम तक रुक रुक कर भूस्खलन जारी रहने से हाईवे पर यातायात बहाल करने की स्थिति नहीं बन पा रही है और वहीं दोनों ही ओर हाईवे बंद होने की वजह से हाईवे के दोनों तरफ यात्रियों और वाहनों की लंबी कतार देखने को मिली। इसी के चलते सर्वाधिक परेशानी चारधाम यात्री लोगों को हो रही है, जहां पर ये जो यात्रा करने के लिए लोग पहुंच रहे हैं, जो तीर्थ यात्री हैं, उन्हें खासा परेशानी उठानी पड़ रही है। उत्तरकाशी से देहरादून जा रहे अजीत सिंह भी बताते हैं कि करीब साढ़े तीन बजे ये भूस्खलन हुआ और सुबह से ही पहाड़ों से पत्थर गिर रहे हैं। इसी कारण ट्रैफिक को भी रोक रोक कर भेजा जा रहा था और अब अचानक पहाड़ी का एक बड़ा हिस्सा टूट गया है। इससे ये मार्ग खुलने की संभावना भी कम हो गई। अब धरसू बैंड के पास दोनों सड़कों पर सैकड़ों गाड़ियाँ फंसी हुई हैं। और खबर मध्य प्रदेश से है, जहाँ आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए आम आदमी पार्टी ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। साथ ही साथ आम आदमी पार्टी ने मध्य प्रदेश में संगठन को बढ़ाने की प्रक्रिया भी तेज कर दी। जल्द ही आगामी विधानसभा के लिए आम आदमी पार्टी पूरी तरह से तैयार रहेगी। नगरीय निकाय चुनाव में पार्टी को जितनी उम्मीद थी, उससे अधिक उम्मीदवार जीतकर मैदान में आए हैं। इससे तय हो गया है कि जनता आम आदमी पार्टी को पसंद कर रही है। मध्य प्रदेश में आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पंकज सिंह का यह कहना है कि यहाँ पर हुए निकाय चुनावों में आम आदमी पार्टी की धमाकेदार एंट्री हो गई है। अब इससे ये साबित होता है कि कहीं ना कहीं प्रदेश की जो जनता है वो बीजेपी और कांग्रेस से पूरी तरह से ऊब चुकी है, क्योंकि इन दोनों ही पार्टियों में भ्रष्टाचारी के चलते आम जनता काफी परेशान है और महँगाई से जूझ रही जनता अब कुछ नया चाहती है। बता दें आपको कि यही कारण है कि अब प्रदेश की जनता आम आदमी पार्टी पर पूरी तरह से उम्मीद जता रही है। इसीलिए आगामी विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी 230 विधानसभा में अपना उम्मीदवार उतारेगी और इसी के चलते आम आदमी पार्टी प्रदेश भर में नए कार्यकर्ताओं को जोड़ने का भी काम कर रही है, जो पूरी तरह से पार्टी के लिए ईमानदारी और भ्रष्टाचार मुक्त नारा शामिल होना चाहते हैं, उन्हें पार्टी से जोड़ा जा रहा है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को पार्टी के संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव समिति से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। बताया जा रहा है कि उनका कद अब कम हो गया है और इससे एक बार फिर उनके उत्तराधिकारी के नामों पर चर्चा तेज हो गई। अब भाजपा ने राष्ट्रीय स्तर पर बड़े बदलाव की घोषणा कर दी है और भाजपा की सबसे ताकतवर बॉडी संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव समिति से शिवराज सिंह चौहान को बाहर करने के सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। ऐसे में फिर से चर्चा शुरू हो गई है कि आखिर प्रदेश में आगामी चुनाव से पहले बीजेपी अपना चेहरा बदल सकती है। अब सवाल ये भी उठता है कि शिवराज का उत्तराधिकारी बनने की क्षमता आखिर किस किस में है। तो वहीं आपको बता दें कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के चेहरे बदलने की जो सुगबुगाहट है वो काफी तेज हो गई है और इस सुगबुगाहट शुरू होते ही प्रदेश में कई नामों पर चर्चा हुई। ऐसे में कांग्रेस से बीजेपी में आए केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, प्रहलाद पटेल और गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा का नाम सबसे आगे रखा गया है।